अनुषा अपने आप को बहुत मॉडर्न समझती थी। छोटे छोटे कपड़े, कटे हुए बाल और बेहिसाब मेकअप, लेकिन चरित्र की बहुत स्ट्रांग थी। शहर के मेयर के बेटे समर का दाखिला भी अनुषा के कॉलेज में हो गया था। मेयर का बेटा होने के कारण समर एक चरित्रहीन लड़का था। जब उसने अनुषा को पहली बार देखा तो उसे पाने के लिए बेचैन हो उठा और बाकी लड़कों से बात करने लगा।
अरे यार, यह लड़की है, पटाखा है पटाखा। मेरा दिल तो इस पर आ गया। जब तक इसे अपना नहीं बना लूँगा तब तक चैन नहीं लूँगा। अरे यार, यह आग है, छूने की कोशिश की तो हाथ जल जाएगा। यह किसी को हाथ में नहीं रखने देती। मैं तो पिछले कई सालों से इसके चक्कर में हूँ। दो दिन पहले ही उसने मेरे भाई के मुंह पर थप्पड़ मारा है। मेरा मन उसे सबक सिखाने के लिए तड़प रहा है। अरे भाई, अब तो अपने लव गुरु सीनियर दुर्गेश से ही बात करनी होगी। वह बहुतों की मदद कर चुके हैं। चलो उसके घर चलते हैं।
सभी सीनियर दुर्गेश के घर पहुंचते हैं और समर दुर्गेश से कहता है,
अरे दुर्गेश भैया, अब तो आप ही मेरी नैया पार लगा सकते हैं। कॉलेज की एक लड़की पर मेरा दिल आ गया है। बॉडी तो पटाखा है, जब तक उसे पा ना लूं रातों को नींद नहीं आती। अरे भैया, हम सब आपकी शरण में आए हैं। लड़की बिजली है, ना जाने कितने लड़के उससे थप्पड़ खा चुके हैं। <laughs> कॉलेज में दाखिला लिया नहीं कि तुम लोगों के पर निकल आए। जरा उस लड़की की फोटो तो दिखाओ, मैं भी तो देखूं वह कौन है। हाँ हाँ, क्यों नहीं भैया, मैंने तो उसे देखते ही अपने मोबाइल में उसकी फोटो खींच ली थी। लड़की बम है, कहीं आप ही उसे दिल मत दे देना। देखो। अरे तुम लोगों का दिमाग तो खराब नहीं हो गया? तुम्हें पता भी है यह फोटो किसकी है? लगता है तुम्हारे आखिरी दिन आ गए हैं। तुम दुर्गेश की बहन के साथ फ्लर्ट करना चाहते हो और दुर्गेश से ही मदद चाहते हो।
दुर्गेश की बात सुनकर समर, स्वरूप और अमर तीनों की आंखें फटी की फटी रह गई और वे तीनों शर्मिंदा स्वर में डरे हुए दुर्गेश से माफी मांगने लगे।
अरे भैया, ये तो खतरनाक गलती हो गई। आपकी बहन हमारी बहन, आज के बाद अब उसके बारे में सोचेंगे भी नहीं। अरे भैया, अनुषा तो हमारी छोटी बहन जैसी है। आज के बाद हर रक्षाबंधन पर उसी से राखी बंधवाने आएंगे। हे भगवान, कैसी गलती हो गई, अपनी बहन के ऊपर ही हमने गंदी नजर डाली। दुर्गेश भैया, हमको माफ कर दीजिए। ठीक है ठीक है, मैं जानता हूँ। अगर तुम्हें पता होता कि वह मेरी बहन है तो ऐसा कभी नहीं सोचते। अनुषा मेरी आंखों का तारा है। एक हफ्ते के बाद होली है, तुम सब लोग होली में आओ, अनुषा से मुलाकात भी हो जाएगी और होली भी मना लेंगे। क्यों नहीं, क्यों नहीं, बहुत बढ़िया योजना है। तो फिर हम लोग होली में मिलते हैं। भैया चलते हैं, काफी देर हो गई है, घर में माँ भी इंतजार कर रही होगी।
समर, स्वरूप और अमर घर वापस लौटते समय एक दूसरे से बात करने लगे।
अरे यार बुरे फंस गए। यह तो कहो दुर्गेश भैया ने अपनी रिवॉल्वर नहीं निकाली। पता है, यह तो बात से पहले गोली मारते हैं। अनुषा को हमेशा के लिए भूल जाना चाहिए। अरे दुर्गेश भैया की बहन है, सुनते ही उसका सपना देखना बंद कर दिया। मेरे अंदर तो इतनी ताकत नहीं कि दुर्गेश भैया से पंगा लूं। मैं उसे कभी नहीं भूल सकता। उसका शरीर मेरी आंखों के सामने घूम रहा है। जब तक मैं उसे अपना नहीं बना लूंगा मुझे चैन नहीं आएगा। खैर छोड़ो, अब होली में मिलते हैं, हम खूब मजा करेंगे, जो होगा देखा जाएगा।
तीनों अगले दिन जब कॉलेज आए तो समर ने अपने दोस्तों से कहा कि वो उसके साथ अनुषा से मिलने चले, पर दोनों ने इनकार कर दिया। तो समर खुद ही अनुषा के पास गया।
हेलो, मैं दुर्गेश भैया का दोस्त हूँ। मुझे अपना छोटा भाई मानते हैं। जानती हो, कॉलेज के पहले दिन ही मेरा दिल तुम पर आ गया और मैं दुर्गेश भैया के पास चला गया और पता चला कि तुम उनकी बहन हो।
अरे वाह, बड़े हिम्मती हो तुम, उसके बाद भी मुझसे बात करने आ गए। मुझे तुम्हारी ये बात अच्छी लगी। चलो आज से दोस्ती कर लेते हैं। वैसे तुम काफी स्मार्ट हो, मुझे सच्चे लोग बहुत पसंद हैं।
दुर्गेश भैया ने होली में हमें अपने घर पर इनवाइट किया है, तो फिर होली में मिलते हैं। तैयार रहना, अब की बार जम के होली खेलेंगे।
अरे मुझे कुछ ऐसा वैसा मत समझना, मैं दुर्गेश भैया की बहन हूँ, किसी से नहीं डरती। तुम खुद को बचाने के लिए तैयार रहना, इस बार होली में बुरा हाल होगा तुम्हारा। <laughs> अच्छा अब मैं चलती हूँ, मिलते हैं बाद में। जब वो दुर्गेश भैया के घर पहुंचे तो भैया ने उन्हें घर की बनी भांग पिलाई और जब सब नशे में आ गए तो अनुषा को आवाज लगाई। वो मेज पर सजी अपने हाथ से बनाई हुई गुजिया, दही बड़े, गुलाब जामुन और कढ़ाई मटन उन सबको परोसने लगी। सब कुछ बड़ा ही स्वादिष्ट था। ढोल वाला जोर जोर से ढोल बजाने लगा। दुर्गेश भैया का घर मेहमानों से भरा हुआ था। दुर्गेश मेहमानों में व्यस्त हो गए थे। ये देखकर समर अनुषा के पास आया।
हाय अनुषा, तुमने तो कहा था बड़ी जबरदस्त होली खेलने वाली हो, लेकिन तुम तो हमें रंग लगाने भी नहीं आई। वैसे होली के रंगों से भीगे हुए कपड़ों में काफी सेक्सी लग रही हो। मेरे हाथ में भी कई सारे रंग हैं, बताओ कहाँ लगाऊं?
तुमने भांग पी ली है और तुम नशे में हो। इस तरह की बकवास करने की ना किसी की हिम्मत नहीं है। तुम्हारे लिए यही अच्छा है कि तुम यहाँ से चुपचाप चले जाओ।
चला जाऊंगा, पर तुम्हारे साथ जी भर के होली खेलने के बाद। दुर्गेश की बहन होने का मतलब यह नहीं कि तुम लड़की नहीं हो।
मैं मेयर का बेटा हूँ। मैंने जिसको चाहा उसको पाया है।
समर ने अनुषा को ज़ोर से पकड़ लिया और उसके शरीर के साथ खिलवाड़ करने लगा। अनुषा ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रही थी, पर ढोल की आवाज़ में उसकी आवाज़ फीकी पड़ गई थी। सब नशे में धुत नाच रहे थे। देखते ही देखते समर ने उसकी इज़्ज़त लूट ली। उसके पूरे शरीर में नाखून के निशान थे। अनुषा ज़ोर ज़ोर से रो रही थी। खबर मिलते ही दुर्गेश भैया वहाँ पर आ गए।
अनुषा, मेरी बहन, मेरी जान, तेरी ये हालत। दुर्गेश की बहन को हाथ लगाने की किसकी हिम्मत हुई? कौन है वो? मैं उसे ज़िंदा नहीं छोड़ूँगा।
भैया भैया, तुमने जिन लोगों पर विश्वास किया, उन्होंने तुम्हें धोखा दिया है। समर ने मेरी इज़्ज़त लूटी है भैया। और मुझे कहीं का नहीं छोड़ा। भैया भैया मैं मर जाऊँगी, भैया मैं मर जाऊँगी, भैया मैं मर जाऊँगी। बहन की बात सुनकर दुर्गेश रिवॉल्वर हाथ में लिए अपने गुंडे दोस्तों के साथ मोटरसाइकिल पर बैठकर सीधा समर के घर पहुँचा। समर के पिता मेयर कंवर सिंह बाहर आए और बोले,
बेटा, गलती तो बहुत बड़ी की है समर ने, लेकिन एक उपाय है। मैं तुम्हारी बहन को अपनी बहू बना लूँगा। तुम समर को छोड़ दो, मेरी भी जयकार होगी और बहन को भी इंसाफ मिलेगा। आपने अच्छा सौदा किया है मेयर साहब। बहन की इज़्ज़त के बदले आप उसे अपने घर की बहू बना सकते हैं, पर आपका बेटा इस लायक नहीं कि मैं उसे अपना दामाद बना लूँ। पर बेटा, उसके खिलाफ कुछ भी करने से तुम्हारी बहन की भी बदनामी होगी और मेरा राजनीतिक कैरियर भी खराब हो जाएगा। इसलिए अच्छा है कि हम लोग आपस में ही फैसला ले लें। आज आपके बेटे ने मेरी बहन की इज़्ज़त लूटकर उन सारी लड़कियों को भी इंसाफ दिलाने का रास्ता खोल दिया है, जिसकी इज़्ज़त लूटी गई है और जिस पर आपने पर्दे डाले हैं। मैं समर के खिलाफ केस करने जा रहा हूँ और मेडिकल चेकअप में आपका बेटा अपराधी साबित हो जाएगा।
दुर्गेश ने समर की रिपोर्ट पुलिस स्टेशन में कर दी और मेडिकल चेकअप में उसका डीएनए मिल गया, जिसके कारण समर को आजीवन कारावास की सजा हो गई और मेयर साहब को अपने बच्चे की गलतियों पर पर्दा डालने का फल भी मिल गया और उन्हें अपनी कुर्सी से इस्तीफा देना पड़ा। इसके बाद दुर्गेश और अनुषा ने कभी किसी पर अंधा भरोसा नहीं किया और उसे इंसाफ मिल गया।